Hindustan horse dangal YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं कुलशेखर दुबे और आज मैं बेहद ही आलीशान घोड़े का वीडियो लेकर आया हूं। आप सभी लोग मेरे साथ वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। जितने भी उत्तर प्रदेश और बिहार के घोड़े के मालिक हैं, सवार हैं, सही से सभी लोग इस घोड़े को भली भांति जानते होंगे। और मैं बता दूं तो इस घोड़े के ओनर हैं दाऊ पहलवान जी, बाढ़ पटना बिहार से। और घोड़े के क्षेत्र में बिहार में एक हस्ती माने जाते हैं दाऊ पहलवान जी। इससे पहले भी आप सभी लोग घोड़ा सिकंदर देखे होंगे, जो कि हम लोग अपने भाषा में उसे हैंड ब्रेक नाम दिए थे। वो भी काफ़ी घोड़ा आलीशान था। उत्तर प्रदेश और बिहार में किसी को छोड़ा नहीं अपने ज़माने में। आज वो घोड़ा नहीं रहा, बस उसकी यादें हैं। और अभी दाऊ पहलवान जी का नया घोड़ा अभी महज चार या पाँच महीने पहले दाऊ पहलवान जी इलाहाबाद उत्तर प्रदेश से इस घोड़े को लाए हैं और घोड़े को सेट किया जा रहा है। बहुत लोग का कहना था कि ये घोड़ा भले ही दाऊ पहलवान जी ले लिए हों, लेकिन ये घोड़ा कामयाब नहीं होगा, ये घोड़ा सेट नहीं होगा। लेकिन दाऊ पहलवान जी एक ऐसे घोड़बाजी के मामले में तीरंदाज हैं कि जहाँ पे निशाना लगा दिए वो निशाना अचूक होता है, वो चूकता नहीं है। इस घोड़े को आप सभी लोग ददरी बलिया मेला ग्राउंड में आप सभी लोग देखे होंगे। घोड़ा जब छूटता था, जितना पैर ये घोड़ा चलता था, तूफान की तरह, आग की तरह ये घोड़ा चलता था, भले ही ये घोड़ा निकल जाता था। लेकिन सवार धीरेन्द्र जी मेरे से दावा किए थे कि ब्रह्मपुर मेला के टाइम पे इस घोड़े को हम ज़रूर आप सभी को दिखाएंगे। और मैं अपने चैनल के माध्यम से ये बताना चाहता हूँ कि जो धीरेन्द्र जी बोले वो अभी वो चीज़ देखने को मिल रहा है। हालांकि अभी घोड़ा अपने पूरे रुतबे में, पूरे रंग में नहीं दिख रहा है, लेकिन समय के साथ इसको भी धीरेन्द्र जी जरूर दिखाएंगे अपने मेहनत के बल पे, अपने कलाकारी के बल पे कि घोड़ा अपने फुल पावर में कैसा काम कर रहा है। आप सभी लोगों का कमेंट का इंतज़ार रहेगा। मैं चाहता हूं कि जितना इस पे व्यू मिले लगभग उतना कमेंट हो दाऊ पहलवान जी के घोड़े के लिए, सवार धीरेन्द्र जी की कलाकारी के लिए और घोड़े के रुतबे और चलावा के लिए। और वो लोग देख लें जो लोग बोल रहे थे कि ये घोड़ा कभी सेट नहीं होगा बिहार की धरती पर, तो आप सभी लोग देख लें कि दाऊ पहलवान जी का जो मेहनत है, जो लगन है और सवार धीरेन्द्र जी का जो कलाकारी है, आप सभी को देखने को मेरे वीडियो के माध्यम से मिल जाएगा। अपने होम ग्राउंड पे ये घोड़ा प्रिपरेशन कर रहा है, तैयारी कर रहा है, गोल चक्कर में घोड़ा कैसा काम कर रहा है। आपका कमेंट का इंतजार रहेगा। वीडियो अच्छा लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा like कीजिए और भी लोगों में शेयर कीजिए और शेयर करके बता दीजिए कि बिहार में भी ऐसे लोग हैं जो अगर जुबान से वो बोल दे उसको करके दिखाते हैं घोड़बाजी के क्षेत्र में या किसी भी क्षेत्र में हो।
तो आप सभी लोग मेरे वीडियो के साथ बने रहिए। अब देखना यह है कि धीरेन्द्र जी और दाऊ पहलवान जी इस घोड़े को कब नए रेस में पहली बार उतारते हैं, कहाँ उतारते हैं। अभी तो सरकार का निर्देशों का पालन किया जा रहा है, अभी हर जगह रेस करा पाना संभव नहीं है, लेकिन जैसे जैसे ही ये सब सुव्यवस्थित होगा, जहाँ पर भी रेस होगा, मुझे लगता है कि अच्छे दंगलों में ये घोड़ा ज़रूर पार्टिसिपेट करेगा। और दाऊ पहलवान जी का घोड़ा आप सभी लोग जानते हैं कि यूपी और बिहार के हर रेसों में पार्टिसिपेट करते हैं, चाहे वो किसी लेवल पे हो या किसी गांव में हो। दाऊ पहलवान जी का सिकंदर घोड़े को आप सभी लोग भली भांति जानते होंगे, किसी का नाम का मुहताज नहीं था। उसको हम लोग अपने व्यवहारिक भाषा में हैंड ब्रेक नाम दिए थे। वो घोड़ा अब इस धरती पे नहीं है, लेकिन उसकी बस यादें हैं। उसी से मैं बताना चाहता हूं कि दाऊ पहलवान जी की जो नज़र है वो अचूक है और आप सभी को ये घोड़ा बहुत जल्द देखने को मिलेगा। आप सभी लोग मेरे साथ चैनल के साथ बने रहिए, अधिक से अधिक subscribe कीजिए ताकि मेरा भी मनोबल बढ़ता रहे और मैं आप सभी के सामने नया नया घोड़े का वीडियो लेकर आऊँ, नया रेस का वीडियो लेकर आऊँ। बहुत सारे वीडियो मेरे पास पड़े हैं, बस आप सभी के सामने लाना बाकी है। टाइम का अभाव चल रहा है, इस वजह से मैं हर वीडियो आप सभी को दिखा नहीं पा रहा हूँ, लेकिन मेरे साथ बने रहिए। जितना कोशिश हो सकेगा उतना मैं वीडियो आप सभी को दिखाऊंगा, सामने लेकर आऊँगा। और धीरेन्द्र जी के लिए और दाऊ पहलवान जी के घोड़े के लिए एक like बनता है। मेरे साथ वीडियो में बने रहिए।